नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्रि में पूजा पाठ की जाती है और इसके साथ साथ कुछ उपाय और टोटके भी किए जाते हैं। ऐसा मानते हैं कि नवरात्रि के समय में जब कुछ उपाय और कुछ टोटके करते हैं तो इसका परिणाम आपके जीवन में तुरंत मिलता है। यानी जिस कामना, जिस मनोकामना के लिए आप उपाय करते हैं उसकी पूर्ति नवरात्रि में बहुत जल्द हो जाता है। ऐसे में लौंग के कुछ उपाय हैं, कुछ टोटके होते हैं जिसको करने से आपकी किस्मत रातों रात खुल सकती है। नवरात्रि में अगर आप ये लौंग के कुछ उपाय टोटके करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी हर इच्छा पूर्ण होती है और आपकी किस्मत भी आपका साथ देने लगता है। लौंग एक मसाला है, लेकिन ये तांत्रिक मसाला है जिसका प्रयोग ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र दोनों में किया जाता है। लौंग का एक खास तरह का इसका एक गुण है। देखिए, लौंग में क्या होता है कि जो भी आप मंत्र जाप करते हैं उसका जो ऊर्जा है, एनर्जी है, इसे लौंग बहुत आसानी से एब्जॉर्ब कर लेता है, इसे शोषित कर लेता है। इसके साथ साथ जब भी आप नवरात्रि में माता देवी की पूजा करते हैं और आप देवी की पूजा में लौंग रखते हैं, कुछ उपाय टोटके करते समय अगर आप कुछ लौंग रखते हैं देवी के सामने, तो क्या होता है कि जब आप देवी की पूजा करते हैं तो देवी आपको आशीर्वाद के रूप में जो भी चीज प्रदान करती है, जो आशीर्वाद के रूप में देवी से ऊर्जा के रूप में आपको प्राप्त होता है, इस ऊर्जा को लौंग बहुत आसानी से शोषित कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। और जब इस लौंग को बाद में इसका प्रयोग करते हैं तो चूंकि इसमें देवी की ऊर्जा समाहित होती है, इसका प्रभाव आपके जीवन पर बहुत जल्द पड़ता है। तो लौंग एक ऐसा चीज है जो नवरात्रि में अगर आप इसका खास उपाय टोटका करेंगे तो निश्चित रूप से इसका परिणाम आपके लिए शुभ होगा और बहुत जल्द ही इसका परिणाम आपके जीवन में मिल-, मिलता है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे कि नवरात्रि में दो लौंग बदल सकती है आपकी किस्मत, क्या उपाय करना है ताकि आपका किस्मत खुल जाएगा। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। नवरात्रि के पावन दिन बहुत ही शुभ माने गए हैं। धार्मिक मान्यता के मुताबिक इस दौरान देवी माता दुर्गा धरती पर आती है और अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है। नवरात्रि के ये नौ दिन पूजा के साथ साथ टोटके और उपाय के लिए भी बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण माना गया है। लौंग के ऐसे कुछ उपाय हैं जो आप अगर करते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि लेकर ये लौंग आता है। क्योंकि मैंने आपको इसका विशेष जो गुण है मैंने आपको बताई है, इसी विशेष गुण के कारण इसका प्रयोग करने से नवरात्रि में ये आपके घर में हर कुछ लेकर आता है। जो आपकी इच्छा है, आप धन चाहते हैं, सुख चाहते हैं, समृद्धि चाहते हैं, जो भी इच्छा है, ये चीज, ये लौंग आपको नवरात्रि में ला कर देगा।
तो नवरात्रि के समय में लौंग के कुछ उपाय आपको अवश्य करना है। ये उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, ये उपाय आप करें, आपकी जीवन में जो भी इच्छा है, जो भी कामना है, वो कामना इच्छा पूर्ण होगा। सनातन धर्म में लौंग को बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना गया है। पूजा पाठ में इसका विशेष महत्व है और लौंग का प्रयोग स्वास्थ्य और स्वाद के लिए भी फायदेमंद होने के साथ साथ यह ज्योतिष शास्त्र के उपाय में भी कारगर माना गया है। लौंग का प्रयोग पूजा के अलावा तंत्र मंत्र में भी किया जाता है, क्योंकि इसे ऊर्जा का वाहक माना गया है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है। इसलिए अगर आप लौंग का प्रयोग करते हैं तो निश्चित रूप से इसका फल आपको मिलेगा। लौंग ज्योतिष शास्त्र में विशेष स्थान रखती है, क्योंकि इसके माध्यम से किए गए कुछ उपाय या टोटके ऐसे हैं जो हमारी समस्याओं को दूर करने में सक्षम है। तंत्र मंत्र विद्या में कई चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन लौंग का प्रयोग टोने टोटके करने के लिए हमेशा प्रयोग में लाया जाता है, क्योंकि इसका एक गुण है, जिस गुण के कारण ही इसका प्रयोग हम बहुत ज़्यादा तंत्र मंत्र पूजा पाठ में करते हैं। तो नवरात्रि में माँ दुर्गा को लौंग का जोड़ा अर्पित करने से मन की हर इच्छा पूरी हो सकती है। अगर नवरात्रि में लौंग के पांच विशेष उपाय कर लिए जाएं तो जीवन की हर बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान भी हो जाता है, समस्या का अंत हो सकता है। नवरात्रि में माँ दुर्गा को लौंग अर्पित करने का भी विशेष महत्व बताया गया है। ऐसा कहते हैं कि माँ दुर्गा को लौंग का जोड़ा अर्पित करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। इसके अलावा लौंग के ऐसे बहुत से उपाय हैं जो घर में सुख समृद्धि लेकर आता है, इसीलिए आप लौंग का उपाय इस बार अवश्य करें। अब आपको करना क्या है, नवरात्रि के इन पावन दिनों में आप सरसों के तेल का दीपक जलाइए, उसमें चार लौंग डाल करके भगवान हनुमान की आरती कीजिए। ऐसा करने से जीवन का हर संकट दूर हो सकता है। ये उपाय करने वालों के पास कभी भी धन की कमी नहीं रहती है, इसलिए नवरात्रि में ये उपाय आप अवश्य करें। अगर घर में हमेशा लड़ाई झगड़ा रहता है तो इस नवरात्रि में लौंग का एक विशेष उपाय आप कर लीजिए। इसके लिए आपको लौंग का एक जोड़ा पीले कपड़े में बांध करके घर के किसी कोने में टांग देना है। इससे आपकी समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा। अगर लौंग को लाल कपड़े में बांध करके धन के स्थान पर रख दिया जाए तो घर में कभी भी रुपये पैसे की कमी नहीं रहती है। इसलिए आप नवरात्रि में ये चीज़ अवश्य करें अगर आपके पास धन की कमी है। अगर आप कोशिश के बाद भी आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आपको ये चीज़ अवश्य अपनाना चाहिए इस नवरात्रि में। नवरात्रि में आप क्या कीजिए कि नींबू पर चार लौंग आप गाड़ दीजिए और 21 बार ओम श्री हनुमते नमः मंत्र का जाप कर लें। बजरंग बली आपकी सारी परेशानियों को दूर कर देंगे। नवरात्रि के दिनों में अगर आप ये टोटका करते हैं तो आप सफलता आपको जरूर ही हासिल होगा।
अगर आप अपने विरोधियों से परेशान हैं तो इसके लिए आप पूजा स्थल पर, अपने घर के पूजा स्थल पर या मंदिर में भी 5 लौंग अर्पित कर दें। इसके साथ ही माँ को मंदिर में पीले फल या पीले मिठाई का भोग भी लगाइए। अगर इन दिनों नवरात्रि के दिन में ये उपाय आप करेंगे तो आपके दुश्मन परास्त हो जाएंगे, पस्त हो जाएंगे। आगे से वो आपके लिए कोई षड्यंत्र नहीं रचेंगे, अगर रचेंगे भी उसमें विफल हो जाएंगे। शत्रु आपके साथ निश्चित रूप से हो जाते हैं। इसके साथ साथ लौंग के अलावा अगर नवरात्रि के दिनों में एक चीज आप और करें, आप क्या करें, पीपल के 5 पत्ते ले लीजिए, उस पर राम का नाम लिख लीजिए और इस पर कुछ मीठा रख करके हनुमान जी के मंदिर में आप इसे अर्पित कीजिए। ऐसा मानते हैं कि ऐसा करने से धन का लाभ आपके जीवन में निश्चित रूप से प्राप्त होता है। तो ये लौंग के कुछ ऐसे उपाय हैं, अगर आप इसको करते हैं तो निश्चित रूप से आपको देवी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और नवरात्रि का समय ऐसा समय है, अगर आप इस समय इन उपाय को करेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाभ की प्राप्ति होती है। क्योंकि नवरात्रि एक ऐसा समय है जिस समय कुछ भी करने से, कोई उपाय करने से, अगर ये उपाय सटीक तरीका से आपने कर लिया तो आपकी इच्छा, आपकी कामना निश्चित रूप से पूर्ण हो जाती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों, सगे संबंधों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी नवरात्रि के दिन में अगर ये उपाय करते हैं तो उसके जीवन में भी धन की प्राप्ति अवश्य होती है, उनकी इच्छा भी पूर्ण हो जाती है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।